नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त महेश, आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे आज के वीडियो में हम जानकारी हासिल करेंगे मेरे कलेक्शन में एक, दो और तीम पैसे के सिक्कों के बारे में तो आईए देखते हैं आज का वीडियो, भारत के स्वतंत्र होने के पस्चात RBI ने एक तीम पैसे का सिक्का, तीन दो पैसे के सिक्के और चार तरह के एक पैसे के सिक्के जाय किये थे, जिन में से मेरे पास जो तीन पैसे का सिक्का है वो मौझूद है और तीन में से दो प्र करके एक पैसे का सिख्का मौजूद है तो आज का पहला सिख्का एक नया पैसा है जो की ब्राउंज का बना हुआ था ये सिख्का उननिस सो संतावन 1957 से लेकर 1962 तक जारी किया जाता रहा ये वेट में 1.5 ग्राम्स का था डामेटर 16 mm और थिकनेस 1 mm की थी पीछे में अशोक स्तम और भारत और इंडिया दिखा हुआ था सामने में एक नया पैसा दिखा हुआ था दूसरा सिख्का उननिस सो बासट से लेकर 1963 तक जारी किया जाता रहा ये स्टैंडर सर्कुलेशन कोई था ये निकल ब्रास का बना हुआ था वेट में 1.5 ग्राम्स डामेटर 16 mm और थिकनेस 1 mm की थी 1964 में एक ऐसा ही दिखता हुआ सिख्का जारी हुआ था जिसमें एक पैसा लिखा हुआ था इस सिख्के पे एक नया पैसा लिखा हुआ था और इसके बाद में 1964 में जो सिख्का इशू किया गया था उसमें सर्फ एक पैसा लिखा हुआ था वो सिख्का मेरे पास अभी नहीं इस सिख्के के पीछे अशोक स्थाम और इंडिया या भारत लिका हुआ था एक पैसा का तीसरा सिख्का 1965 से लेकर 1981 तक जारी किया जाता रहा ये अलमुनियूम का बना हुआ सिख्का शेप में स्क्वार था और वेट इसकी 0.75 ग्राम्स की थी डियमेटर 17 mm और तीकनेस 1.72 mm की थी पीछे में अशोक स्थाम और इंडिया या भारत लिका हुआ था हमारा दो पैसे का सिख्का कॉपर निकल का बना हुआ था और ये सिख्का 1967 से लेकर 1963 तक जारी किया जाता रहा ये सिख्का वेट में 2.95 ग्राम्स का था डियमेटर 18 mm और तीकनेस 1.8 mm की थी ये शेप में स्कालप्ट था और इसके 8 कोंड थे पीछे में अशोक स्थाम का चित्र बना हुआ था भारत और इंडिया लिखा हुआ था रामने में दो नए पैसे लिखे होगी थे एक पैसे की तरह 1964 में 1964 में बिल्कुर ऐसा ही सिख्का इश्यू किया गया था उसमें दो नए पैसे के बदले दो पैसे लिखे हुए थे रुपे का पचासवा भाग लिखा हुआ था और पीछे में अशोक स्थाम और इंडिया और भारत लिखा हुआ था जो हमारा दूसरा दो पैसे का सिख्का है यह 1965 से लेकर 1981 यानि 1965 से 1981 तरी शुक्तिया जाता रहा यह स्कांडर सेर्कुलेशन कॉइन अलुमिनियूम का बना हुआ था यह वेट में एक ग्राम का था वन ग्राम और डामेटर 20 mm और तिकनेस 1.5 mm की थी शेप में यह स्कालप्ट इसके आठ कॉन थे और पीछे में अशोक स्थम बना हुआ था इंडिया और भारत लिखा हुआ था हमारा तीन पैसे का सिख्का 1964 से लेकर 1971 तक जारी किया जाता रहा यह सिख्का अलुमिनियूम का बना हुआ था वेट में 1.2 डाम्स का था डामेटर 21 mm और तिकनेस 2 mm की थी यह भी 20 पैसे के सिख्के की तरह ही हेक्सागन यानि 6 कोनों वाला सिख्का था पीछे में इसके आशोक स्थम बना हुआ था और इंडिया और भारत लिखा हुआ था आशा है दोस्तों आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आया होगा आपका समय देने के लिए धन्यवाद आपका दिन शुभ हो